आज हम बात करने वाले हैं डॉक्टर रेड्डीज की। पहले इसका प्रॉफिट नंबर्स देख लेते हैं। रिसेंटली आप देख सकते हैं लास्ट थ्री क्वार्टर्स में प्रॉफिट और अच्छा ग्रोथ दिखा रहा है। तो ऑब्वियसली जो शेयर प्राइस है लास्ट थ्री क्वार्टर्स का अगर आप देखिए मार्च से प्राइस अच्छा ग्रो कर चुकी है। ये वीकली चार्ट है इसका, तो आप देख सकते हैं एक अच्छा प्रॉफिट आ रहा है और अच्छा ग्रोथ आपको प्राइस में भी दिख रहा है। अगर आपको कोई भी शेयर में कभी भी पोजिशनल इन्वेस्ट करना है तो आपको सबसे पहले एक ट्रैक करना होता है कि जैसे यहाँ पे एक 97 करोड़ का डिसअपॉइंटमेंट हुई थी जब 709 से 97 हुआ था, और उसके बाद अगर आप देखिए एक बहुत बड़ा जंप हुआ था नंबर्स। तो जून 2022 में अगर हम एक बार देखें तो यहाँ पे देखिए आप जो मई जून का टाइम है, ये ऐसा टाइम था जब स्टॉक, अगर आप यहाँ पे टेक्निकली भी देखिए, मैं एक ट्रेंड लाइन यहाँ ड्रॉ कर लेता हूँ, ये एक वीकली चार्ट है। तो यहाँ पे वीकली चार्ट में भी आप देखेंगे इस जो ये डाउन ट्रेंड था उसको ये ब्रेकआउट दे रहा था, मतलब ट्रेंड लाइन का यही मतलब है breaking out of this trend. और यहाँ पे आप देखिए जो फंडामेंटली है जून के क्वार्टर्स में आपको नंबर्स काफी जबरदस्त नंबर्स आए थे, यहाँ से 97 से 1189 करोड़ का प्रॉफिट। तो ये आपको टेक्निकली भी यहाँ पे प्रूव हुआ है ऑन अ वीकली बेसिस। और यही होता है जब हमें एक टर्न अराउंड दिखता है बहुत फंडामेंटली और बहुत टेक्निकली। अब इसके बाद आपको क्या करना होता है, अगर फंडामेंटल आप अप्रोच भी लेना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट क्यू क्वार्टर्स प्रॉफिट मतलब बढ़ा फिर थोड़ा सा कम हुआ। तो ये जो मार्च 2023 है इसमें आपको प्राइस फिर से रिव्यू करना होता है। जैसे मार्च 2023 के बाद यहाँ जब ये नंबर आया था तो आपको थोड़ा फॉल तो दिखाया था, बट जो एक अप ट्रेंड की निशानी होती है, जैसे हम बोलते हैं हायर हाई और higher low, higher high higher low, तो ये जो स्टॉप लॉस आपको यहाँ रखना होता है। अब ये कि यहाँ पे ये नेगेटिव इम्पैक्ट तो आया स्टॉक में, बट इसका जो प्रीवियस स्विंग लो है वो ब्रेक नहीं हुआ। और इस क्योंकि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि इसका जो आन, ये एक वन टाइम बात थी और इसके बाद नेक्स्ट जो जून का फिर से रिजल्ट आया उसमें फिर से एक अच्छा प्रॉफिट आया और फिर से प्राइस एक अप ट्रेंड में आ गई। अब ये, ये ऐसे कंटिन्यू करके आपको एक पोजिशनल इन्वेस्टर की तरह आप ऐसे सोच सकते हैं। और अब ये हो गई बात, अभी रिसेंट का प्रॉफिट भी अगर आप देखें तो 1482 तो ग्रोथ कंटिन्यूसली मेंटेन कर रहा है स्टॉक। अब यहाँ पे हम एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर जो कंसिडर करते हैं वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न। उसमें भी अगर हम देखें तो यहाँ पे प्रमोटर की ऑलमोस्ट फिक्स्ड ही है, ऑल्दो थोड़ा सा प्रमोटर कम कर चुका है सिक्स नाइन से सिक्स सिक्स, बट ये काफी माइन्यूट है। बट नेवरदलेस प्रमोटर अगर थोड़ा भी अपना स्टेक इधर उधर करता है, जैसे कंटिन्यूसली आप देखिए 26.72 मार्च 2022 में था, उसके बाद थोड़ा थोड़ा कम कर रहा है। अगर एफ आई एस की बात करें, एफ आई एस ने इस क्वार्टर में अपना स्टेक बढ़ाया है, बट अगर आप इसकी डिटेल्स में जाते हैं तो यहाँ पे आपको जो इसके डिवीजन है उसमें आप देख सकते हैं ये जो फर्स्ट सेंटर इन्वेस्टर करके एफ आई है, इसने अपना स्टेक 2.32 बढ़ाया है। बट कुछ जो ऐसे एफ आई है उन्होंने अपना कम भी किया है, जैसे गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर है उन्होंने अपना स्टेक थोड़ा सेल भी किया है। तो ये मिक्स नंबर्स में कह सकता हूँ, क्योंकि कुछ बढ़ा रहे हैं कुछ कम कर रहे हैं, तो ये हमें क्लियर पिक्चर नहीं दे रहे एफ आई सेट। अगर आप डी आई सेट देखें तो ये अपनी होल्डिंग जो है कंटिन्यूसली कम कर रहे हैं, मतलब 23.05 मार्च में थी, क्योंकि अब इनको ये प्रॉफिट हो चुका है जो इन्होंने, जैसे हमने बताया जो पहले इन्वेस्ट करे, जैसे यहाँ पे आप देखिए डी आईज यहाँ पे 22 से 24 थे, तो मार्च 2022 ही वो टाइम था जैसे मैंने पहले बताया जब प्रॉफिट एकदम बढ़ चुका था, तो उसी टाइम पे म्यूचुअल फंड पहले इन्वेस्ट करके रखे होते हैं, क्योंकि उनको पता हुआ अब प्रॉफिटेबल रहने वाला है थोड़े टाइम के लिए, तो वो अपना शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग जो करते हैं इसी, इसी पैटर्न पे करते हैं। रिजल्ट ऑलरेडी उनको पता होता है, वो पहले से स्टेक ले लेते हैं और फिर वो, अ, कंटिन्यू करते हैं, और जब प्रॉफिटेबल ज़्यादा अच्छा आने लगता है तो वो न्यूज़ में उसको बेच के अपना मतलब स्टेक कम करने लगते हैं। तो यहाँ पे डी आई एस भी हम देख पा रहे हैं कि अपना स्टेक थोड़ा कम कर रहे हैं रेगुलर, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग अप कर रहे हैं वो स्टॉक में। और उसमें जो मेन है वो है एल आई सी, जिसने इस क्वार्टर में ऑलमोस्ट अपना 9.72 से 7.34 कर दिया। और यहाँ पे जो है एस बी आई का ई टी एफ है, उन्होंने भी अपना स्टेक थोड़ा सा कम किया है। बट एक आध जैसे ये वाला है उसने भी अपना प्रॉफिट मतलब बुक थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं, तो म्यू-, जो म्यूचुअल फंड है वो थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक कर रहे हैं इसमें। तो ये एक नेगेटिव साइन है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर डी आई अपना प्रॉफिट बुक करेंगे तो मोस्टली क्या होगा, शेयर ज़्यादा कैप रह जाएगा अपसाइड। तो अब इसको हम टेक्निकली देखते हैं कि हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे। अब हमारे पास यहाँ पे देखिए एक ट्रेंड था जो जब ये ब्रेकआउट हुआ उसके बाद एस्टेब्लिश हुआ था, तो यहाँ पे अभी ये ट्रेंड मेंटेन है। अगर हम ट्रेंड लाइन की बात करें वीकली बेसिस हमारी ये ट्रेंड लाइन है। अब यहाँ पे हम डेली चार्ट में आ जाते हैं, इसी चार्ट को हम डेली चार्ट में ले आते हैं। अब यहाँ पे डेली बेसिस हमारे पास, अ, जो ये ट्रेंड था यहाँ पे, इसको मैं डेली पे ले आता हूँ। यहाँ पे देखिए डेली चार्ट में हमारे पास ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ था। यहाँ पे इसको मैं डेली का कोडिंग कर देता हूँ। तो अब जब ये डेली की ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई, इसका मतलब एक वीकली पुल, पुल बैक जो बोलते हैं वो आ गया स्टॉक में। बट जो ये फॉल है आप देखिए कितना स्लो फॉल है, क्योंकि ये करेक्टिव फॉल है। करेक्टिव फॉल क्या होता है, जो वन वे नहीं जाता, जो थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर, इस टाइप का फॉल जो होता है वो करेक्टिव फॉल बोलते हैं। जब भी ऐसा फॉल हो तो एक काउंटर ट्रेंड वापस, ये करेक्टिव है और ये मेजर मूव अप है, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं जो भी ये टॉप होता है ये फिर से एक बार ब्रेक करेगा। अब यहाँ पे अगर आप एक दूसरी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास ये ट्रेंड लाइन अवेलेबल है। अब ये ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट हो चुका है। अब इस ब्रेकआउट को जैसे हमने यहाँ पे वीकली पे देखा था, एक ब्रेकआउट आया था, यहाँ पे भी ब्रेकआउट एक आया है। अब ये ब्रेकआउट के दो, जैसे हमने पहले बात की breaking out this down trend, जो डाउन ट्रेंड उसका ब्रेकआउट हुआ है। अब इसके बाद एक ऊपर एक केस होता है जिसमें ये जो ये ऑल टाइम हाई, जिसका ये हाई है 5993, इसको ब्रेक करके ऊपर चला जाएगा। और दूसरे केस में क्या होगा, ये थोड़ा यहाँ पे ज्यादा टाइम पास दिखाएगा, ओवरऑल मूव ये करेक्टिव रहेगा, वो स्लो रहेगा। पर अगर इस टाइप का एक मूव रहेगा फिर इसका ये मतलब होगा कि फ्यूचर में ये एक बार फिर से जो ये लो है 5200 का, ये फिर से एक बार टैग कर सकता है। बट नेवरदलेस ये हमें आगे ही पता चलेगा। जो ये अभी ये इसमें हम एक्सपेक्ट करते हैं थोड़ा करेक्शन, हम वो एक बार देख लेते हैं। इसके, इसको हम अब इसी चार्ट को हम वन आवर में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब यहाँ वन आवर में भी आप देखें जो ये पुल बैक चालू हुआ था, इसके लिए भी हमारे पास एक आर्ली ट्रेंड लाइन थी यहाँ, यहाँ पे। अब ये आर्ली ट्रेंड लाइन का ब्रेक जैसे हुआ यहाँ पे, तो हमारे पास ये पुल बैक चालू हुआ। ये पुल बैक का भी अब जो ये मूव है ये भी हम एक ट्रेंड लाइन की तरफ से टैग कर सकते हैं। ये एक ट्रेंड लाइन है जो आर्ली के अप ट्रेंड को होल्ड करके रखी हुई है। तो जब तक ये मतलब जैसे यहाँ पे आपको एक इम्पल्सिव मूव मिला है, फिर फिर से करेक्शन, फिर से इम्पल्स, फिर से करेक्टिव मूव, तो जब तक ये ट्रेंड लाइन आपकी होल्ड कर रही है तो इसमें अपसाइड के अभी जो मुझे मूव लग रहा है या तो यहाँ पे ये ब्रेक कर देगा या एक बार फिर से एक बार ऊपर जा सकता है। बट जैसे ये ऊपर जाएगा, यहाँ पे आप देखिए ऑलरेडी एक चार्ट में जो हम बोलते हैं मोमेंटम, जो मूव मोमेंटम यहाँ पे था इस एरिया में, वो मोमेंटम इस एरिया में अभी नहीं प्रेजेंट है। तो इसका ये मतलब है नेक्स्ट मूव जो है वो डाउन साइड की है, और वो डाउन साइड की मूव तब आएगी जब यहाँ पे एक ब्रेक ऑफ ट्रेंड लाइन हो जाएगा। अभी वो इस एरिया के ऊपर से भी आ सकता है या डायरेक्टली ब्रेक कर सकता है, और जैसे ही वो ब्रेक करेगा तो यहाँ पे हमें एक जो बोलते हैं करेक्टिव मूव मिलेगी फिर से, और फिर से और थोड़ा फॉल इसमें दिखा सकता है। अब वो ओवरऑल अगर हम फोर आवर्स में बात करते हैं तो ये जो फॉल होगी अब इसके दो केसेस बन जाएंगे, या तो ये जो लो है एकदम से निकाल देगी या फिर यहाँ पे थोड़ा टाइम पास करेगी। अगर वो यहाँ थोड़ा टाइम पास स्लो मूव होगी तो, तो ये और अपसाइड जाएगा फ्यूचर में। बट दोनों केसेस में हम यहाँ पे डाउन साइड जो कर, या तो इम्पल्सिवली प्लान करेंगे या थोड़ा करेक्टिव फॉल प्लान करेंगे, और अगर करेक्टिव फॉल होगा तो उसके आगे ये और ऊपर जाएगा, और उस केस में ये इस मतलब जो ये टॉप है फिर से उसको ब्रेक कर सकता है, बट ये आगे प्लान करेंगे। बट अभी जो शॉर्ट टर्म है, वेरी शॉर्ट टर्म है, उसमें हमारा बायस इसमें थोड़ा डाउन साइड होगा।
और उस डाउन ट्रेंड की स्ट्रेंथ कैसी होगी उस हिसाब से हम इसको आगे प्लान कर पाएंगे। आप ये वीडियो को पसंद आया, कुछ नया आपने सीखा, ये वीडियो को पसंद आया वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई डाउट है उसे ऐसे कमेंट डाल सकते हैं। Thank you and have a nice day.